रिटेल इन्वेस्टर्स को भारी नुकसान, स्टॉक में 50% से ज्यादा की गिरावट। Hi, this is Dev and watching Traders Diary और आज हम बात करने वाले हैं FCSsoftware के स्टॉक के ऊपर। क्या FCSsoftware में गिरावट एक मौका है या धोखा है, आज हम इसके ऊपर डिटेल में बात करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों समझ लेते हैं। दोस्तों FCSsoftware देखिए, यहाँ पर तीन रुपए पचपन पैसे का प्राइस आ रहा है। मार्केट लगातार गिरता जा रहा है और अभी और गिरना बाकी है क्योंकि यूरोपियन मार्केट काफ़ी ज़्यादा डाउन है। उन्होंने 52 वीक लो को भी तोड़कर और भी ज़्यादा नीचे चले गए हैं। साथ ही एशिया के बड़े बाजार यानी जापान और यहाँ पर हांगकांग के बाजार जो है वो 52 वीक लो को तोड़कर और भी ज़्यादा नीचे है। तो ध्यान रखिएगा कि इंडियन मार्केट में भी गिरावट आनी है, लेकिन ठीक है उसको साइड में रखते हैं। स्टॉक में यहाँ पर 50 से 60% की आसपास की गिरावट आ चुकी है। अभी यहाँ पर हमको समझना ये है कि जिन्होंने सात रुपए पर लिया है वो क्या करें, क्योंकि उन्होंने अगर हिस्सेदारी ली है, इसमें शेयर खरीदे हैं सात रुपए पर किसी ने, रिटेल इन्वेस्टर ने, तो कुछ इंटरेस्ट को देख कर लिया है और शेयर रह गए तीन रुपये पचपन पैसे। किसी के तीन रुपये पचपन पैसे में खरीदारी है, किसी की दो रुपये खरीदारी है, वो क्या करे क्योंकि उसके रेट के आसपास आ गए और कोई खरीदना चाहता है अब उसको क्या मिलना चाहिए, इसके ऊपर हम बात करते हैं। तो सबसे पहले हुआ क्या है फ्राइडे के दिन, इसको समझते तो fifty nine lakhs fifty seven thousand nine hundred shares में काम हुआ है FCSsoftware के। बी सेगमेंट में आता है। अभी इंटरडे यहाँ पर जो है वो बंद है, इंटरडे बंद है, सिर्फ डिलीवरी बाइंग हो रही है, डिलीवरी सेलिंग बाइंग यही चल रहा है। तो जिन्होंने ले रखे हैं बस वही यहाँ पे जो है ट्रेड कर सकते हैं। अगर आपने आज लिया तो आप कल ही ट्रेड कर पाएंगे इसमें, उसके अलावा आप आज लेते हैं तो आज के दिन नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर अब होना क्या है कि स्टॉक ने लगाया था आठ रुपये तीस पैसे का हाई और तीन रुपये पचपन पैसे। मैंने कहा ना कि आपका ये जो स्टॉक है वो पचास से साठ परसेंट के आसपास की गिरावट पर है। तो देखिए यहाँ पर हमको तीन चीज़ें समझनी पड़ेंगी। पहले तो फंडामेंटल, दूसरी चीज़ है इंटरेस्ट कितना है लोगों का इस वक्त, वो भी हमको देखना है, और तीसरी चीज़ क्या यहाँ पर फाइनेंशियल डिटेल में कुछ चेंजेस आए हैं। तो यहाँ पर देखिए पचास पैसे का था, पाँच साल हो गए इसे पचास पैंतालीस पैसे पर घूमते घूमते, शायद नीचे भी गया है थोड़ा, साठ पैसे ऊपर सत्तर पैसे ऊपर का रेंज भी दिखा है। लेकिन अब बाइंग इंटरेस्ट जो है वो बनता हुआ नजर आया, क्योंकि उस लेवल पर अगर बाइंग इंटरेस्ट दिखा है लोगों का तो इसका मतलब ये है कि अब शेयर पर लोगों की नज़र, तो रिटेल इन्वेस्टर तो कॉन्फिडेंट है। कुछ रिटेल इन्वेस्टर यानी अगर बांट देना सौ परसेंट में से तो यहाँ पर फिफ्टी परसेंट तो इसके फेवर में है, ये तो समझ में आ रहा है, नहीं तो स्टॉक में और भी ज़्यादा बिकवाली आती। स्टॉक ने सपोर्ट लिया, ऊपर आया है, उसको भी हम समझेंगे। लेकिन अगर कोई सात रुपए पर लिए है और वो इंटरेस्ट करता है इस शेयर में, तो इंटरेस्ट है अगर इस शेयर में, तो यहाँ पर जो है खरीदारी आप कर सकते हैं, आप एवरेज कर सकते हैं। लेकिन मार्केट का मूड माहौल बहुत ख़राब है, हो सकता है कि और शेयर टूटे तो उसको देखकर ये भी टूटे और ये भी थोड़ा सा नीचे आए, लगभग लगभग दो रुपये अस्सी पैसे, दो रुपये सत्तर पैसे, ये रेंज है, ये लेवल है, तब जब स्टॉक मार्केट बहुत तेजी से टूटेगा। अब हमने इंटरेस्ट तो समझा, इंटरेस्ट को आप इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि कोई चीज़ में अगर तेजी आई है तो वो तेजी फिर रुकेगी नहीं, कोई गिरावट आई है तो उसमें वापस तेजी आई क्योंकि उस पर लोगों का इंटरेस्ट है। तो हमने इंटरेस्ट की बात तो समझ ली। यहाँ पर आप फंडामेंटल क्या कहते हैं उसके बाद फाइनेंशियल समझेंगे तो हमको डिटेल में समझ में आ जाए कि चल क्या रहा है। तो market cap five five hundred ninety one point fifty one crore rupees का मार्केट कैप है इस कंपनी का, और यहाँ पर लोगों ने भर भर के पैसा भी बनाया। किसी ने पचास पैसे पर अगर अच्छी खासी क्वांटिटी ले रखी थी, पाँच हज़ार शेयर मान लीजिए, तो उसके पैसे बने हैं, इसमें बने और अभी भी वो प्रॉफिट पर है। और कई लोग ऐसे हैं जो कि यहाँ पर जो है पचास पैसे साठ पैसे पर खरीद कर बैठे हैं इस शेयर को, वो भी अच्छी खासी क्वांटिटी, तो यहाँ पर उनके पैसे तो बने हैं, इसमें कोई शक की बात नहीं। किसी ने एक रुपए पर, एक रुपए पर भी लिया है, किसी ने दो रुपए पर भी लिया था उस वक्त, तीन पर चार पर लिया था, तो भी उसका पैसा बनता हुआ दिखाई दिया था आठ रुपए। लेकिन मार्केट में जब गिरावट आई तो इसमें भी गिरावट आई है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं Fcssoftware तो आपको पता होना चाहिए कि कंपनी प्रॉफिटेबल नहीं है। और यहाँ पर जो है अगर हम बात करें 32.75 का इंडस्ट्री पी है, स्टॉक का पी रेशियो लगभग लगभग इससे ज़्यादा होना चाहिए क्योंकि कंपनी प्रॉफिटेबल नहीं है और ऊपर से चल भी चुकी है। स्टॉक का बुक वैल्यू पर शेयर 97 पैसे है, यानी कि 97 पैसे और स्टॉक काम कर रहा है 33.55 पैसे पर। तो यहाँ पर लगभग लगभग अपनी बुक वैल्यू से 3.66 टाइम ऊपर वर्क कर रहा है। तो ज़्यादा अगर कहें तो ज़्यादा महंगा नहीं है, महंगा नहीं है। यहाँ पर एक्सपेक्टेशन ये है कि ये कंपनी अब कुछ करके दिखाए, सालों हो गए हैं इस कंपनी को, तो कंपनी कुछ करके दिखाए। अगर करके दिखाती है, अगर अपने चेंजेस लाती है तो तो यहाँ पर जो है वंडरफुल मूवमेंट यहाँ पर देखने को मिल सकता है। लेकिन अभी भी अगर हम बात करें तो इनके यहाँ पर फाइनेंस में कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं है। देखिए क्वार्टरली रिजल्ट अगर आप ट्रैक करते हैं तो आपको पता होगा, देखिए 2020 से दिसंबर, 2021 से मार्च, 2021 से ये जून का महीना और 2021 सितंबर ये Q2 का टाइम और Q3 का यानी 2021 से दिसंबर, अगर आप नेट सेल देखें तो लगभग लगभग बराबर है, कोई आउट परफॉर्मेंस यहाँ पर कर कर नहीं दिखाई है। इस चीज को नोटिस करना पड़ेगा। और शेयर तभी चलेगा तेजी से जब इसमें आउट परफॉर्मेंस करके दिखाई ये कंपनी। तो 8.65 करोड़ रुपीस का नेट सेल थी 2020 दिसंबर में, जो कि अभी घटकर 8.13 करोड़ रुपए की नेट सेल है 2021 दिसंबर में। तो कोई भी ज़्यादा चेंजेस नहीं है।
एक एट आठ करोड़, ऊपर में आठ करोड़ सत्तर लाख आठ करोड़ और नीचे में आठ करोड़ रुपए का एक रेंज बनी हुई है। जब ये नेट सेल की रेंज टूटेगी, मान लीजिए स्टॉक ने करके दिखाया, यानी Q4 के रिजल्ट आ रहे हैं तो Q4 में अगर 12 करोड़ की नेट सेल करके दिखाता है तो तो भाई यहाँ पर जो है आप समझ सकते हैं कि FCS software यहाँ पर आउट परफॉर्मेंस कर सकता है, ये संभावना है। और कंपनी की अगर प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट कुछ भी नहीं है। 52 लाख रुपीस का प्रॉफिट था 2021 2020 दिसंबर में, जो कि 2021 में 6 लाख रुपए का लॉस है। और वही चीज़ है 2021 में मार्च का रिजल्ट आया तो 15.80 करोड़ रुपए का घाटा 2021 सितंबर में, माफ़ कीजिए जून में जब रिजल्ट आया तो 25 लाख करोड़ रुपए का, 25 लाख रुपए का प्रॉफिट था, जो कि 2021 से सितंबर में घटकर 2 लाख रुपए का रह गया। 2 लाख लॉस में और चले गए, ध्यान रखिएगा। तो 25 लाख का जो प्रॉफिट था वो 2 लाख के घाटे में चला गया। 2021 से दिसंबर में क्या हुआ, 6 लाख का घाटा शो किया। तो घाटा तो यहाँ पर जो है ये एक सीमित दायरे में चल ही रहा है। तो ना तो नेट सेल में परफॉर्मेंस है, ना ही यहाँ पर जो है प्रॉफिट में कोई जंप दिखाई दे रहा है। सिर्फ एक लॉस में की कंपनी, हालांकि लॉस जो है वो इतना बड़ा नहीं है कि यहाँ पर कंपनी और भी ज़्यादा गिरती हुई चली जाए। लॉस मेंटेन है, 6 लाख, 2 लाख, 3 लाख, 4 लाख, ये ऐसा लॉस चल रहा है। एक बस एक सबसे बड़ा घाटा जो है वो 2021 मार्च में ही देखने को मिला था, 15.80 करोड़ रुपए का घाटा। लेकिन अब यहाँ पर जो है कंपनी को 20 साल से ज़्यादा हो गए हैं, तो हमको ये समझना चाहिए कि ना तो फंडामेंटल में चेंजेस आए, ना ही इसके फाइनेंशियल रिपोर्ट में चेंजेस आए। क्या आप इस कंपनी के शेयर्स को लेना पसंद करेंगे? देखिए सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ एक होप पर बनेगा। टीटीएमएल एक लॉस मेकिंग कंपनी है, लेकिन वो टाटा की कंपनी है। ऐसा लगता है कि टाटा जो काम सौंप रहे हैं टीटीएमएल को तो वो प्रॉफिट में आ सकती है, लेकिन उससे पहले शेयर का प्राइस जो है वो इतना हाई हो गया कि यहाँ पर प्रॉफिट में आएंगे तो क्या वैल्यूएशन मिलेगी मार्केट से, तो ये भी समझना बाकी है। लेकिन कंपनी में कुछ भी नहीं है अभी फिलहाल, सब कुछ जैसा पहले था वैसा ही चल रहा है, कोई भी आउट परफॉर्मेंस करके नहीं दिखा रही है FCS software. लेकिन हाँ, होप के होप को देखें तो होप के जरिए यहाँ पर जो है बाइंग रहेगी। और जो शेयर नीचे से ऊपर तक आया है तो इसका मतलब ये नहीं कि नीचे चला आया। जब किसी शेयर में आउट परफॉर्मेंस दिखाई देती है तो भाई वो फिर भी यहाँ पर जो है आउट परफॉर्म करके दिखा सकता है। ध्यान रखिए इस बात को हमेशा नोटिस करिएगा, जब कोई शेयर चलता है तो उसमें वापस तेजी बनती है। अगर कोई गिरावट आती है भारी तो उसमें तेजी जरूर होगी। अब हमको ये समझना है कि शेयर होल्डिंग पैटर्न में क्या आ, क्या चेंजेस आए हैं। तो देखिए सबसे अच्छी बात ये है शेयर होल्डिंग पैटर्न की, इनकी कोई भी स्टेक जो है वो गिरवी नहीं रखी है, कोई भी स्टेक गिरवी नहीं है। ये सबसे बोनस पॉइंट है रिटेल इन्वेस्टर के लिए। बाकी F I S, D I S, तो यहाँ पर एफ I S कुछ भी नहीं है। D I S zero point zero three percent इस कंपनी में होल्ड करते हैं और नॉन इंस्टीट्यूशनल जो इन्वेस्टर है यानी रिटेल इन्वेस्टर 80.31% इस कंपनी में होल्ड करते हैं और कंपनी के प्रमोटर 16.65% के आसपास कंपनी में होल्ड करते हैं अभी भी। तो ध्यान रखिएगा प्रमोटर बाहर नहीं है, लेकिन प्रमोटर की स्टेक कम है। तो जब प्रमोटर बाइंग करने लगे तो समझिएगा कि यहाँ पर कुछ बदलाव आने वाले हैं। आगे लगता है कि यहाँ Fcs software में कुछ हो सकता है, लेकिन फिलहाल तो यहाँ पर यही बात है, कंपनी के ना तो फंडामेंटल गुड है ना ही फाइनेंशियल गुड है, और यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक ही अच्छी बात है कि रिटेल इन्वेस्टर का होप जो है वो बना हुआ है। तो जो तीन रुपये पचपन पैसे अगर मार्केट सुधरता है तो ये वापस आउट परफॉर्मेंस करके दिखा सकता है। यानी कि इसका मतलब ये है कि जो भी यहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर है जिसने सात रुपये पर खरीद लिया है, छह रुपये पर खरीद लिया है, डरिएगा मत। अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस शेयर में तो आप थोड़ी सी क्वांटिटी एवरेज कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर डर ये है कि मार्केट अगर गिरा तो इस पर भी दबाव दे, देखने को मिला। तो यानी अगर आप तीन रुपये पचपन पैसे पे दोबारा खरीद भी लेते हैं, एवरेज कर लेते हैं, तो वहां से तीन रुपये पचपन पैसे से वो शेयर और गिर सकता है। तो इसके लिए आपको रेडी रहना पड़ेगा। जिसके पास दो रुपए के हैं और वो सोच रहा है कि अरे यार ये तो मेरे हाथ से निकले, मुझे थोड़ी सी और क्वांटिटी खरीद लेनी चाहिए थी, हज़ार दो हज़ार शेयर और लेने चाहिए थे, या पाँच सौ शेयर लेने चाहिए थे, दो सौ शेयर लेने चाहिए, जैसी श्रद्धा हो। तो मौका दोबारा आपको मिल रहा है। जहां दो रुपए पे आपने खरीदा, आठ रुपए देख लिया, वहां तीन रुपए पे वापस मिल रहा है, तो आप यहां पर जो है जगह बना के चल सकते हैं। लेकिन वही चीज है कि मार्केट अगर गिरा तो शेयर यहां से गिरेगा, तो इसका भी डर है। तो आपको ये सारी चीजें मैनेज करके चलना पड़ेगा। बाकी सिर्फ और सिर्फ होप पर ही बाइंग होगी इस शेयर में। रिजल्ट कुछ खास नहीं है, नेट सेल आठ करोड़ की तब भी थी, अब भी है, और प्रॉफिटेबल कुछ कंपनी है नहीं, लेकिन लॉस मेकिंग ज़्यादा कुछ है नहीं, ठीक है ना। तो ये सब एक कहें तो इन लाइन है सब कुछ। आउट परफॉर्मेंस जब देगा तो ये शेयर वाकई में जिन्होंने भी सोच रखा था पचास रुपये साठ रुपये, तो वो हो सकता है। अब चलिए ठीक है, आपको सारे सवालों के जवाब मिल गए होंगे। कुछ एक्स्ट्रा है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछेगा। लेकिन अब यहाँ पर बात करते हैं कि चार्ट पर कौन सा सपोर्ट है। तीन रुपये तीस पैसे के आसपास ये लेवल जो है वो सपोर्टिंग लेवल देखिए, क्योंकि ये गिरावट जब आई तो ये गिरावट इस कैंडल से थमना स्टार्ट हुई और तब से ही लेकर ये तीन कैंडल है ना तीन दिनों की, ये ऊपर की ही है। तो तीन रुपये तीस पैसे से वापस घूमा ये शेयर, तो यानी कि इस शेयर में अभी तीन रुपये तीस पैसे पर एक सपोर्ट है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, अगर तीन रुपये तीस पैसे टूटता है तो गिरावट देखेगी। बाकी मैं यही कहना चाहूँगा, किसी कोई भी खरीदारी अगर करता, कोई एवरेज भी करता है, तो आपको सिर्फ होप ही के जरिए जो है होप रखकर ही यहाँ पर बाइंग करनी है, बाकी आउट परफॉर्मेंस कुछ नहीं है। तो यहाँ पर अगर आप इंटरेस्टेड हैं, क्योंकि दो तीन रुपए का शेयर है तो कुछ बड़ा खास नहीं है, ज़्यादा यहाँ पर इन्वेस्टमेंट है नहीं, हज़ार शेयर आसानी से तीन रुपए के आ जाएंगे, माफ़ कीजिएगा तीन हज़ार रुपये के आ जाएंगे।
तो ज़्यादा कोई भारी इन्वेस्टमेंट नहीं है, हो सकता है सिक्का चल भी सकता है, तो इस चीज़ को ध्यान रखिए। तो यही देखकर आपको यहाँ पर खरीदारी करनी है। बाकी अगर आउट परफॉर्मेंस आता है तो शेयर चमकेगा, नहीं तो यहाँ पर जो है सिर्फ होप पर बाइंग है और आपको बस वही देख के चलना है। तो उम्मीद है आपको पूरी बात समझ में आ गई होगी। अगर आपके एक्स्ट्रा क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा। तो अगर आपको इस वीडियो में कोई भी प्रॉब्लम है, कुछ पूछना है, कुछ बताना है, कुछ कहना है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कहिएगा। और आप दीजिए मुझे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।